तो दोस्तों जितने भी छात्र बिहार बोर्ड से एग्जाम देने वाले हैं सत्रह फरवरी को गणित का दोस्तों, तो ये वीडियोज आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेंगे, क्योंकि यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ दोस्तों ये सारे पूछे जाएंगे आप सभी के एग्जाम्स में। तो एक एक प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखेगा। जितने भी छात्र मैट्रिक के हैं दोस्तों, तो इस वीडियो को लाइक करके जरूर शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जितने भी छात्र अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वीडियो के नीचे लाल रंग में सब्सक्राइब बटन होगा दोस्तों, दबा दीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि हम लोग जैसे ही इसका न्यू पार्ट और सभी सब्जेक्ट का लेकर आएंगे दोस्तों तो नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे, क्योंकि यहीं पे आप लोग को हर सब्जेक्ट का मिलता है दोस्तों क्वेश्चन आंसर, है ना। तो चलिए दोस्तों एक एक प्रश्न हम लोग देखते हैं यहाँ पे बिहार बोर्ड के द्वारा जारी ऑफिशियल क्वेश्चन पेपर जो आप सभी को सत्रह फरवरी को यहाँ से डायरेक्ट देखने को मिलेंगे। वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखेगा, ठीक है दोस्तों। वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, क्योंकि वेबसाइट से भी आप लोग प्रैक्टिस सेट कर सकते हो काफ़ी सारे क्वेश्चन का। चलिए यहाँ पे पहला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग कि पाई है एक, तो पाई कौन सी संख्या है दोस्तों? परिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या, परिमेय और अपरिमेय दोनों, या फिर पूर्णांक। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा अपरिमेय संख्या। पाई कौन सी संख्या है दोस्तों? अपरिमेय संख्या। जब भी पूछे जाएंगे दोस्तों आप लोग को पहला क्वेश्चन परिमेय और अपरिमेय से ही रहने वाले हैं, ठीक है, तो इसका याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं कि दो नंबर कि निम्नलिखित में से कौन सी अभाज्य संख्या है। तो अभाज्य संख्या यहाँ पे कौन सा हो जाएगा? दस, सात, पंद्रह, नौ में। तो ऐसी संख्या जो स्वयं एवं एक से विभाजित होने वाली हो दोस्तों, तो उसको हम लोग अभाज्य संख्या बोलते हैं। जैसे यहाँ पे सात जो है ये आपका एक अभाज्य संख्या है। कौन सी संख्या दोस्तों? ये अभाज्य संख्या है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं तीन नंबर। तीन नंबर है दोस्तों कि द्विघात बहुपद x square minus five x plus six का जो शून्यक होगा वो कितना होगा। तो सिंपल प्रश्न है दोस्तों, शून्यक निकालना है आप सभी को यहाँ पे, है ना। चार ऑप्शन भी दिए गए यहाँ पे। तो हम लोग जानते हैं x square minus five x plus six का जो शून्यक होगा दोस्तों वो हम लोग यहाँ पे गुणनखंड विधि से भी करेंगे तो x square minus three x minus two x, ठीक है, प्लस छः, क्योंकि सिक्स एक्स स्क्वायर आ जा रहा है। एक्स कॉमन लेंगे तो x minus three, minus two common लेंगे तो एक्स माइनस थ्री। इसका मतलब दोस्तों एक्स का मान दो और तीन आएगा। ऑप्शन देखते हैं किस में है, तीन और दो, तो ये ऑप्शन नंबर डी में है दोस्तों, तीन और दो, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन और दो, ऑप्शन नंबर डी, इसका शून्यक हो जाएंगे थर्ड का। अगला क्वेश्चन देखते हैं चार नंबर। कहा गया है दोस्तों कि यदि बहुपद x square minus x plus one के शून्यक अगर अल्फा और बीटा हो तो वन प्लस अल्फा, वन बटा अल्फा प्लस वन बटा बीटा का जो मान होगा वो कितना होगा। तो देखिए दोस्तों वन बटा अल्फा प्लस वन बटा बीटा का तो डायरेक्ट मान नहीं होता है, लेकिन इसको हम लोग कैलकुलेशन करके अल्फा इंटू बीटा और अल्फा, अल्फा प्लस बीटा निकाल सकते हैं। तो माइनस बी बाई ए और बटा में सी बाई ए, तो ए से ए गया दोस्तों, है ना, तो ये कितना बचेगा, माइनस बी अपॉन सी बचेगा। तो माइनस बी अपॉन सी यहाँ पे कितना है दोस्तों, माइनस बी का मान माइनस माइनस यहाँ पे वन हो जाएगा दोस्तों, डायरेक्ट मैं लिख देता हूँ माइनस माइनस वन और ए के जगह पे एक, तो ये कट जाएगा तो आपस में एक ही बचेगा। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ये बी जो है यहाँ पे करेक्ट हो जाएगी दोस्तों। कितना हो जाएगा इसका मान, बी मतलब एक के बराबर, ठीक है ना।
चलिए सिंपल प्रश्न था, वन बटा अल्फा प्लस वन बटा बीटा, या डायरेक्ट लिख सक, आप निकाल सकते हो माइनस बी अपॉन सी इसका मान हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं कि त्रिभुज ए बी सी में ए सी स्क्वायर बराबर बराबर A B square plus B C square. देखने ही से लग रहा है दोस्तों ये आपका पाइथागोरस प्रमेय पर आधारित है, तो कोण बी का मान यहाँ पे 90 डिग्री हो जाएगी, यानी तो आप कैलकुलेशन भी करके निकाल सकते हो। चलो मान लेते हैं कि ए त्रिभुज ए बी सी है, ए बी सी है मान लो, ए बी का मान यहाँ पे ए सी का स्क्वायर मतलब इसका स्क्वायर जो है दोस्तों ये इस दोनों के बराबर है, है ना। तो कोण बी ये किसमें होता है, ये पाइथागोरस प्रमेय पे होता है, तो समकोण त्रिभुज ये हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा समकोण त्रिभुज, ठीक है। और ये ए सी का स्क्वायर ये क्या है दोस्तों, कर्ण हो जाएगी आपका, तो यहाँ पे 90 डिग्री कोण बी का मान कितना हो जाएगा 90 डिग्री के बराबर। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। कहा गया है दोस्तों कि प्रायिकता का मान जो होता है वो अधिकतम कितना होता है, तो प्रायिकता का मान अधिकतम जो होता है दोस्तों वो एक के बराबर होता है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी ए करेक्ट हो जाएगी एक के बराबर प्रायिकता का अधिकतम मान, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। कहा गया है कि बिंदु चार कोमा माइनस दो और सिक्स कोमा चार को मिलाने वाली रेखाखंड के मध्य बिंदु का निर्देशांक जो होगा वो कितना होगा। क्या क्वेश्चन है दोस्तों कि बिंदु चार कोमा माइनस दो और छः कोमा चार को मिलाने वाली रेखाखंड के मध्य बिंदु का जो निर्देशांक होगा वो कितना होगा दोस्तों, तो वो हम लोग निकाल लेते हैं यहाँ पे मध्य बिंदु। तो ये मान लो कि ए है, ये बी है, ठीक है। इसका मान दिया है चार कोमा माइनस दो और इसका मान कितना दिया सिक्स कोमा चार। तो हम लोग जानते हैं दोस्तों ये मान लो कि मध्य बिंदु, तो इसका निर्देशांक कितना होगा एक्स कोमा वाई। तो चलो एक्स का मान निकालते हैं, तो दोनों को जोड़ देते हैं, चार प्लस छः बाई टू, फिर वाई का मान माइनस दो प्लस चार बाई टू, है ना। तो छः चार दस बट्टा दो, तो ये पाँच हो जाएगा और इसमें से दो बट्टा दो एक, तो पाँच कोमा एक देखते हैं किस ऑप्शन में है दोस्तों, तो ये ऑप्शन नंबर आपका बी में है, यही इस मध्य बिंदु का निर्देशांक कहलाएगा। सिंपल है दोस्तों, मध्य बिंदु का निर्देशांक आप लोग को पता है किस तरीके से निकालते हैं, दोनों दोनों निर्देशांकों के जो एक्स अक्ष है उसको जोड़ के दो से भाग देते हैं, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं आठ नंबर। कहा गया दोस्तों कि साइन 90 डिग्री माइनस ए का जो बराबर होता है वो कितना, तो sine 90 minus theta cos theta के बराबर, तो sine 90 minus A cos A के बराबर हो जाएगा, जो ऑप्शन नंबर आपका डी में है। देखिए होता क्या है दोस्तों, साइन 90 माइनस थीटा बराबर होता है आपका कॉस थीटा, ठीक है, और कॉस 90 माइनस थीटा बराबर होता है आपका साइन थीटा। तो यहाँ पे थीटा के जगह पे ए है तो वही हो जाएगा साइन 90 माइनस ए, तो कॉस ए के बराबर, तो यही ऑप्शन नंबर डी आपका हो जाएगा आठ का। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। कहा गया है कि वृत्त के परिधि एवं व्यास का जो अनुपात होता है वो कितना होता है। काफ़ी सिंपल प्रश्न है दोस्तों, इसको आपको बनाना पड़ेगा। देखिए कहा गया है कि वृत्त के परिधि एवं व्यास का जो अनुपात होता है, देखो वृत्त का परिधि क्या होता है, परिधि बट्टा व्यास लिख देंगे दोस्तों हम लोग। परिधि होता है टू पाई आर और व्यास होता है दोस्तों त्रिज्या का दो गुना, तो आर त्रिज्या होगा तो दो गुना कितना होगा, टू गुने आर, तो दो आर और ये दो आर कट जाएगा तो बचेगा कितना, पाई बटा वन दोस्तों। तो ये पाई अनुपात वन इसका अनुपात हो जाएगा परिधि और व्यास का। सिंपल था दोस्तों ये प्रश्न, पाई अनुपात एक के बराबर हो जाएगा, मतलब पाई बटा एक के बराबर, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा दस नंबर, कहा गया है कि प्रथम पांच विषम संख्याओं का जो माध्य होगा वो कितना होगा। तो प्रथम पांच विषम संख्याओं का माध्य की अगर बात करें दोस्तों तो हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे, प्रथम पांच विषम संख्याओं का मान तो मान लेते हैं दोस्तों प्रथम पांच विषम संख्या आपका कितना हो जाएगा, एक एन हो जाएगा दोस्तों, है ना। तो इसी तरीके से हम लोग मान लो कि टोटल कितने विषम संख्या है, तो पाँच विषम संख्या है भाई। तो चलिए हम लोग निकालते हैं दोस्तों। तो मान लेते हैं पहला विषम संख्या एक है, उसके बाद तीन है दोस्तों, उसके बाद कितना है तीन है, उसके बाद पाँच है, उसके बाद सात है, उसके बाद नौ है। इस सभी को क्या कर देंगे, जोड़ देंगे माध्य निकालने के लिए, ठीक है ना। और ये बटा में पाँच कर देंगे तो इसका मान पच्चीस बटा पाँच, तो इसका मान कितना आ जाएगा दोस्तों पाँच। बहुत सारे छात्र यहाँ पे कन्फ्यूजन ये हो जाते हैं दोस्तों, क्या एक विषम संख्या है, तो बिल्कुल है दोस्तों, सबसे छोटी विषम संख्या एक होता है, क्योंकि इसमें हम लोग दो से भाग नहीं दे सकते हैं ना, दो से पूरी पूरी नहीं करता है, उसी को हम लोग विषम संख्या बोलते हैं। तो बहुत सारे छात्र ये कन्फ्यूजन में कि तीन सबसे छोटा विषम संख्या, नहीं दोस्तों गलत हो जाएगी, एक जो है ये सबसे छोटी विषम संख्या होती है। तो प्रथम पांच विषम संख्या यही हो जाएगा एक तीन पाँच सात नौ, उसी का मान निकालेंगे तो इसका आंसर पाँच आएगा। चलिए दोस्तों अब हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा फिल इन द ब्लैंक्स वाला क्वेश्चंस करते हैं जो आप सभी के एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए कहा गया कि संगत समीकरण युग्म का डैश हल होता है, तो संगत, संगत समीकरण युग्म का केवल और केवल एक हल होता है दोस्तों, मतलब एक अद्वितीय हल होता है, अद्वितीय है ना, केवल और केवल एक हल होता है। ये क्वेश्चन है दोस्तों कि यदि B square minus four A C बराबर फोर ए सी मतलब greater than equal to zero है, तो इसके जो मूल होंगे वो वास्तविक और असमान होंगे। क्या होंगे दोस्तों, वास्तविक और भिन्न या फिर असमान, वास्तविक और भिन्न होंगे, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं कि अर्धवृत्त की परिमिति जो होती है दोस्तों वो क्या होता है, तो अर्धवृत्त की जो परिधि होती है वो पाई आर के बराबर होता है, है ना, क्योंकि देखो वृत्त की परिधि तो टू पाई आर होगा, उसका अगर परिधि निकालेंगे अर्धवृत्त का तो ये बट्टा में टू आ जाएगा, तो ये पाई आर के बराबर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला कहा गया दोस्तों कि संचय बारंबारता वक्र को हम लोग क्या कहा जाता है, तो संचय बारंबारता वक्र को हम लोग कहते हैं दोस्तों तोरण। क्या बोलते हैं, तोरण।
अगला है दोस्तों कि कॉस सत्रह, कॉस स्क्वायर सत्रह डिग्री माइनस साइन स्क्वायर तिहत्तर डिग्री का जो मान होगा वो कितना होगा। तो कॉस स्क्वायर सत्रह डिग्री माइनस साइन स्क्वायर तिहत्तर डिग्री का जो मान होगा दोस्तों वो आपको हो जाएगा यहाँ पे जीरो के बराबर। क्यों? क्योंकि देखो अगर कॉस स्क्वायर सत्रह को अगर साइन में बदलेंगे दोस्तों तो ये हो जाएगा साइन स्क्वायर तिहत्तर डिग्री, अब माइनस यहाँ पे पहले से है साइन स्क्वायर तिहत्तर डिग्री, तो ये दोनों प्लस माइनस आपस में कट जाएगा तो जीरो हो जाएगी। ये क्यों बदला माइनस साइन में दोस्तों? क्योंकि हम लोग कॉस स्क्वायर सत्रह डिग्री को बदलेंगे कॉस नाइन्टी माइनस थीटा, तो ये साइन थीटा के बराबर हो जाएगी। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं सोलह नंबर। कहा गया है कि क्यू में वृद्धि होने के साथ साइन क्यू के मान में क्या क्या होता है। देखिए मान लो कि क्यू के जगह पे थीटा है, थीटा में अगर वृद्धि करते हैं दोस्तों, मान लो कि पाँच डिग्री से दस डिग्री पचास डिग्री इस तरह से बढ़ाते हैं तो साइन थीटा का जो मान होगा वो क्या होगा, तो साइन जीरो जीरो होता है दोस्तों और साइन नाइन्टी के मान एक होता है। मतलब जैसी जैसी हम लोग वृद्धि करते हैं दोस्तों, है ना, तो साइन थीटा के मान में भी क्या होता है, वृद्धि होती है, ठीक है ना, वृद्धि होती है मतलब बढ़ता है। अगला है कि रैखिक समीकरण x बराबर पाँच का आलेख y अक्ष के क्या है दोस्तों, y अक्ष के डैश होता है। तो x बराबर पाँच का आलेख जो है y अक्ष के समानांतर होता है दोस्तों, समानांतर। अगला प्रश्न है दोस्तों, कहा गया है आपको यदि ए पी का प्रथम पद ए है, सार्वंतर डी है, तो एस एन का मान क्या होगा, है ना। तो सिंपल है दोस्तों, इसका फार्मूला हम लोग जानते हैं, एस एन बराबर N by two into two A plus N minus one into D होता है। यही फार्मूला होता है दोस्तों, है ना, N by two into two A plus N minus one into D, इसके जगह पे यही लिखना है। यदि ए पी का प्रथम पद ए है और सार्वंतर डी हो तो एस एन मतलब एन पदों का योग यहाँ पे बताया गया, तो यही आंसर हो जाएगी। अब अगला प्रश्न है कि सभी समबाहु त्रिभुज होते हैं, तो सभी समबाहु त्रिभुज जो होते हैं दोस्तों आपस में क्या होते हैं, समरूप होते हैं। क्या होते हैं तो समरूप होते हैं, है ना, क्योंकि इसमें सारे भुजा और कोण आपस में बराबर होते हैं तो ये समरूप कहलाएंगे। अगला प्रश्न है दोस्तों कि परिमेय और अपरिमेय संख्याओं का गुणनफल क्या होता है। तो परिमेय और अपरिमेय संख्याओं का गुणनफल हमेशा दोस्तों अपरिमेय होगा, है ना, हमेशा अपरिमेय ही होगा। देखो ना, चार और रूट अंडर पाँच को अगर मल्टीप्लाई करोगे तो क्या होगा, फोर रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या होगा। तो हमेशा दोस्तों जितने भी परिमेय और अपरिमेय संख्या है आपस में मल्टीप्लाई करने के बाद वो आपको अपरिमेय ही कहलाता है। तो दोस्तों हम लोगों ने यहाँ तक कर रखा है, अब हम लोग शॉर्ट टाइप क्वेश्चन अगले वीडियो में कवर करेंगे, इसलिए दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि हम लोग जैसे ही इसका शॉर्ट टाइप क्वेश्चन लेकर आएंगे तो नोटिफिकेशन दोस्तों आपको मिलते रहेंगे। तो चलिए दोस्तों हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है।